नमस्कार, सॉइल साइंस सीरीज का अगला लेक्चर है। इसमें हम लोग बात करेंगे नाइट्रोजन लॉसेस की। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है ये, क्योंकि इसमें हम लोग volatilization की बात करने वाले हैं, इसमें हम लोग denitrification की बात करने वाले हैं, इसमें leaching लॉसेस कैसा होता है, ठीक है, इसमें nitrification inhibitors क्या होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। तो टॉपिक क्या है? Nitrogen Loss. कि Nitrogen Loss होता कैसे है। अलग-अलग तरीके हैं Nitrogen Loss होने के। तीन तरीके सबसे इंपॉर्टेंट है। एक तो है भैया आपका volatilization loss, volatilization, IMP लगा देना इस पर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। दूसरा जो लॉस होता है, दूसरा जो नुकसान है नाइट्रोजन का, वो होता है denitrification से। जिसको nitrification समझ में आता है ना, उसके लिए denitrification बहुत आसान है, वो भी बता देंगे nitrification क्या होता है। और तीसरा जो नुकसान होता है नाइट्रोजन का, वो होता है leaching की वजह से। तो तीन लॉस होते हैं भाई, एक volatilization की वजह से होता है, एक denitrification की वजह से होता है, और एक आपका leaching की वजह से होता है। एक एक करके समझें। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर volatilization लॉस की। Volatilization लॉस जो होता है ना, पहली बात समझिए कि ये नॉन बायोलॉजिकल लॉस है। Denitrification एक बायोलॉजिकल लॉस है। बायोलॉजिकल लॉस से बड़ा सिंपल सा मतलब है कि denitrification जो होता है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म की प्रेजेंस में होता है, मतलब यहां पर बैक्टीरिया होते हैं, वो करवाते हैं denitrification. अगर बैक्टीरिया नहीं होंगे तो denitrification भी नहीं होगा। तो denitrification में जो नुकसान हो रहा है ना, वो बायोलॉजिकल लॉस है। कैसा लॉस है भैया? ये नाइट्रोजन का बायोलॉजिकल लॉस है, biological loss of the nitrogen, क्योंकि यहां पर बैक्टीरिया करवा रहे हैं denitrification. यहां पर किसी तरह का कोई बैक्टीरिया नहीं है, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है, इसलिए यहां पर जो लॉस होता है वो कैसा होता है? नॉन बायोलॉजिकल लॉस होता है, non biological loss of the nitrogen. ये नाइट्रोजन जो है वो नॉन बायोलॉजिकल लॉस है। एक्चुअल में यहां पर Nitrogen Loss जो होता है वो अमोनियम आयन के फॉर्म में होता है, in form of ammonium ion, ammonium ion, या फिर हम कहें अमोनियम आयन का ही लॉस होता है, non biological loss of ammonium ion. ऐसे आप चाहो तो बिल्कुल सिंपल तरीके से लिख सकते हो, बेवजह घुमा फिरा करके क्यों लिखें, ऐसे लिख लीजिए इसको, non biological loss of ammonium ion. जो अमोनियम आयन है उन अमोनियम आयन का लॉस होता है, वो भी नॉन बायोलॉजिकली, कोई भी यहां पर बैक्टीरिया या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म यहां पर इन्वॉल्व नहीं होता। अब कंडीशंस क्या है यहां पर? पहली कंडीशन मोस्ट इंपॉर्टेंट, पीएच इसका आठ से ज्यादा होना चाहिए। आठ से ज्यादा मतलब एल्कलाइन मीडियम होना चाहिए। भाई आठ से ज्यादा होगा तो वहां पर कंडीशन कैसी होगी? एल्कलाइन कंडीशन होगी। पीएच जितना ज्यादा होगा उतनी ही ज्यादा एल्कलाइन कंडीशन बनती है। तो पीएच ज्यादा होना चाहिए, एल्कलाइन कंडीशन होना चाहिए। तो इस एल्कलाइन कंडीशन में Nitrogen Loss हो जाता है।
नाइट्रोजन यहां पर लॉस होता है किस फॉर्म में? अमोनिया के फॉर्म में, in form of ammonia, ammonia gas के फॉर्म में यहां से ये बाहर निकल जाता है। और ये जो कंडीशन है, अगर ये कंडीशन आपको पुअर ड्रेनेज कंडीशन और मिल जाए, मतलब ये पीएच तो बढ़ ही रहा है, आठ से ज्यादा हो ही रहा है, ऊपर से पुअर ड्रेनेज कंडीशन, कहने का मतलब है वाटर लॉक्ड कंडीशन हो जाए, तो ये जो लॉस हो रहा है, ये जो नाइट्रोजन का लॉस है, ये और ज्यादा बढ़ जाता है। Increases in poor drainage condition, poor drainage condition में, या फिर हम कहें वाटर लॉक्ड कंडीशन में और ज्यादा होती है, वाटर लॉक्ड कंडीशन, वहां पर ये volatilization लॉस और भी ज्यादा होता है। जैसे सबसे अच्छा उदाहरण यहां पर दें अपन paddy field का, धान के जो खेत हैं उनमें सबसे ज्यादा लॉस volatilization से हो रहा है। हालांकि volatilization धान के खेत में अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा नुकसान denitrification से होता है। ओवरऑल अगर हम बात करें कि इंडिया के अंदर जितना भी नाइट्रोजन का नुकसान हो रहा है ना, उसका सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट जो Nitrogen Loss होता है in the total loss of nitrogen in India, India के अंदर नाइट्रोजन का जो टोटल लॉस हो रहा है उसमें सिक्सटी परसेंट Nitrogen Loss जो है वो volatilization के द्वारा है। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रख के बात करिएगा, ठीक है। बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। ये जो सिक्सटी परसेंट लॉस है ना, ये धान की खेती में नहीं है, ध्यान रखना। धान के खेत में, paddy field में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का नुकसान denitrification से होता है। कैसे होता है? denitrification से। क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। अगर क्वेश्चन में paddy field दिया गया है कि paddy field के अंदर सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का नुकसान कैसे होता है, तो denitrification से होता है। और अगर क्वेश्चन में paddy field नहीं कहा गया, उसमें सिंपल ये कहा जा रहा है कि भाई इंडिया के अंदर जितना भी नाइट्रोजन का लॉस हो रहा है उसमें से सिक्सटी परसेंट Nitrogen Loss किसके द्वारा हो रहा है, मतलब मैक्सिमम लॉस किसके द्वारा हो रहा है, तो volatilization के द्वारा हो रहा है। अगर किसी क्रॉप के बारे में बात नहीं की जा रही है तो सबसे ज्यादा नुकसान volatilization है। और अगर वहां पर स्पेसिफिक कहा जा रहा है कि paddy field के अंदर बताइए कि paddy field में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का नुकसान कैसे होता है, तो फिर वो denitrification से होगा। याद रखना इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग पॉइंट भी यही है। अक्सर इसको सिक्सटी परसेंट Nitrogen Loss को बच्चे paddy field से रिलेट कर देते हैं। अब बात करते हैं हम लोग दूसरी प्रोसेस, वो है denitrification की। Denitrification, denitrification जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि nitrification क्या होता है। बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होंगे जिनको पता होगा कि nitrification क्या है। Nitrification में क्या है कि भाई जो अमोनियम आयन है, एन एच है फोर है, ये सबसे पहले कन्वर्ट होता है नाइट्राइट में, एन ओ टू नेगेटिव में, ठीक है। फिर ये जो नाइट्राइट है ये कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में, NO3 नेगेटिव में। और ये जो नाइट्रेट है ये अवेलेबल हो जाता है प्लांट को, अवेलेबल टू दी प्लांट। तो भाई ऐसी जगह जहां पर प्लांट अमोनियम आयन को एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, अमोनियम आयन को नहीं ले सकते, वहां पर वो उसे नाइट्रेट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो यहां पर अमोनियम आयन का कन्वर्जन होता है नाइट्रेट में बाय नाइट्राइट, उसे कहते हैं nitrification. और यहां पर बैक्टीरिया काम करते हैं दो दो, एक नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया होता है और एक नाइट्रोबैक्टर बैक्टीरिया होता है। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस होती है वो होती है in the presence of bacteria. अब दो स्टेप है यहां पर, तो दो बैक्टीरिया यहां पर काम करते हैं, एक होता है नाइट्रोसोमोनास और एक होता है नाइट्रोबैक्टर। तो दो बैक्टीरिया यहां पर काम करते हैं, इन दोनों बैक्टीरिया की प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है nitrification. अब इसका उल्टा कर सकते हो आप, उल्टा कैसे करोगे भाई, हमको पढ़ना है denitrification. तो जस्ट उल्टा समझ में भी आ रहा है, nitrification का उल्टा क्या हो जाएगा, denitrification हो जाएगा। denitrification में क्या होगा, denitrification में भी कंडीशन वही चाहिए जो volatilization में थी, बस फर्क इतना है कि यहां पर denitrification में ये सारी चीजें जो है वो बैक्टीरिया की प्रेजेंस में हो रही हैं। तो बैक्टीरिया क्या है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो denitrification भी बैक्टीरिया की प्रेजेंस में ही होता है, इसलिए denitrification को अभी थोड़ी देर पहले मैंने क्या बताया था, biological loss of the nitrogen. तो यहां पर नाइट्रोजन जो होता है, नाइट्रोजन का जो नुकसान होता है वो गैसियस फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन के फॉर्म में होता है। कहने का मतलब यह है कि जैसे volatilization की अमोनिया गैस बन रही थी, यहां पर गैसियस नाइट्रोजन बनती है, गैसियस फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन, ठीक है, गैसियस फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन बन जाती है। ठीक है, इसमें क्या रहता है भाई, ये नाइट्रेट है, तो ये नाइट्रेट है, ये नाइट्रेट आपका कन्वर्ट होगा नाइट्राइट में, फिर नाइट्राइट से आपका कन्वर्ट होगा नाइट्रिक, नाइट्रस एसिड में, नाइट्रिक एसिड में, और फिर उसके बाद आपका ये नाइट्रोजन गैसियस फॉर्म में बन जाता है और एटमॉस्फेयर के अंदर रिलीज हो जाता है। इसको हम लोग कहते हैं denitrification. और ये जो denitrification की प्रोसेस है ना, ये भी आपकी बैक्टीरिया की प्रेजेंस में ही होती है। ऑब्वियस सी बात है, nitrification के लिए बैक्टीरिया चाहिए तो denitrification के लिए भी बैक्टीरिया चाहिए, in the presence of bacteria. अब जैसे यहां पर हमने कहा भाई ये जो बैक्टीरिया है इनको नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कहते हैं, इनको क्या कहते हैं भाई, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, क्योंकि nitrification करा रहे हैं इसलिए नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। ये denitrification करा रहे हैं बैक्टीरिया, तो यहां पर जो बैक्टीरिया होते हैं उनको डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कहते हैं। क्या बात है <laughs> इनको कहते हैं डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। और इसमें बड़े पॉपुलर बैक्टीरिया हैं जैसे स्यूडोमोनास है, बैसिलस है। एग्जाम्पल लिख लीजिए, स्यूडोमोनास बैक्टीरिया और बैसिलस बैक्टीरिया। तो स्यूडोमोनास और बैसिलस बैक्टीरिया ये कहते हैं अपने डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है, यानी कि जो denitrification है वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है।
एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है क्योंकि उसमें बैक्टीरिया इन्वॉल्व है। और ये जो denitrification की प्रक्रिया है ये भी हाई पीएच पर ज़्यादा होती है, यानी इसको भी अल्कलाइन कंडीशन ही चाहिए। Denitrification जो लॉस है ये ज़्यादा होता है हाई पीएच पर, मोर एट हाई पीएच। यानी जैसे volatilization में हाई पीएच था, अल्कलाइन कंडीशन थी, ऐसे यहाँ पर भी हाई पीएच होगा, अल्कलाइन कंडीशन होगी तो और ज़्यादा होगा। और ये जो और ज़्यादा होगा अगर रैपिड कंडीशन बन जाए, मतलब वाटर लॉगिंग कंडीशन हो जाए, तो ये रैपिड होता है in the water logging condition, यानी कि वाटर लॉगिंग कंडीशन बन जाए तो ये और जल्दी जल्दी होता है और तेजी से होता है, ठीक। और यहां पर अब ये पॉइंट याद रखिएगा, अब आपसे पूछ ले कि in the paddy field, paddy field, अब भाई वाटर लॉक्ड कंडीशन है, वाटर लॉक्ड कंडीशन कहां मिलेगी आपको? paddy field के अंदर देखने को मिलती है। तो भाई जो paddy field है, इस paddy field के अंदर हाईएस्ट Nitrogen Loss, हाईएस्ट जो Nitrogen Loss है वो कैसे होता है? वो होता है denitrification से, denitrification से। इसको याद रखिएगा। चावल के खेत में, paddy field में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन जो लॉस होता है वो denitrification से होता है। और कितना होता है? 60%। बस सबसे ज्यादा कंफ्यूजन ये 60% को लेकर के ही है, क्योंकि यहां पर भी वैल्यू 60% है और यहां पर भी वैल्यू 60% ही थी, इसलिए वो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा 60% कहां का है। ओवरऑल नाइट्रोजन पूछा जा रहा है तो सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का नुकसान जो है ओवरऑल, कोई क्रॉप की बात नहीं हो रही है तो volatilization है। और paddy field की बात हो रही है कि नहीं, paddy field में बताइए, तो paddy field में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का जो नुकसान है वो आपका denitrification से होता है। इसके अलावा Leaching loss भी यहां पर होता है, जिसमें 8 से लेकर के 14% नुकसान होता है। नाइट्रोजन जो लॉस है वो <clears throat> leaching से होता है। और बहुत कम, थोड़ा सा ही बचा, बचा कितना भैया, लगभग 1 से लेकर के 4%, 1 से लेकर के 4% जो नाइट्रोजन का लॉस है वो होता है volatilization से, volatilization. ठीक है, ये जो नुकसान मैं आपको बता रहा हूं, ये वाला नुकसान, ये वाला नुकसान, ये सब चावल की बात कर रहे हैं अपन, paddy field की बात कर रहे हैं। तो paddy field में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का जो नुकसान है वो denitrification से होता है, 60% नुकसान। 8 से 14% नुकसान नाइट्रोजन का leaching से होता है, और 1 से लेकर के 4% नाइट्रोजन का नुकसान volatilization से होता है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, ये वाला 60% ये nitrification का है चावल के अंदर, और वो जो पहले बताया था 60% वो volatilization का है, वो ओवरऑल है, वहां पर चावल की बात नहीं हो रही है, वो ओवरऑल नुकसान है। तो ये बात आपको याद रखनी है। तीसरी कैटेगरी, यहां पर तीसरा जो नुकसान था वो कौन सा था? Leaching का नुकसान था। Leaching वाला हो गया। Leaching वाला जो नुकसान है ये बेसिकली वहां पर होता है जहां पर हम नाइट्रेट fertilizer इस्तेमाल करते हैं। तो ये नुकसान कहां पर है? मोस्ट कॉमन है ये leaching losses In the nitrate fertilizer. जब आप नाइट्रेट fertilizer का इस्तेमाल करते हो तब ये नुकसान यूजुअली हमको ज़्यादा देखने को मिलता है, Leaching लॉसेस हमको देखने को ज़्यादा मिलता है। और ख़ास करके ह्यूमिड रीजन है तो बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, mostly in the humid area, जहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है वहाँ पर तो बहुत बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इसलिए तो कहा जाता है कि भाई रिड्यूस्ड जोन अगर है, रिड्यूस्ड जोन का मतलब जहाँ पानी भरा हुआ हो वहाँ पर कभी भी नाइट्रेट fertilizer मत दो, वहाँ पर हमेशा अमोनिकल fertilizer दो। जहाँ पर ऑक्सीडाइज्ड जोन हो, जहाँ पर पानी ना हो, अच्छा खासा ऑक्सीजन हो, ऑक्सीडाइज्ड जोन हो, वहाँ पर नाइट्रेट fertilizer का इस्तेमाल करो। क्लियर? ये कहानी साफ हुई। अब बात करते हैं हम लोग nitrification inhibitors की, इसको समझिएगा। Nitrification inhibitor, अब देखो नाम से ही समझ में आ रहा है, Inhibitor, nitrification inhibitor. तो अभी मैंने जो आपको प्रोसेस बताई ना nitrification, उसमें क्या था, अमोनियम आयन था, वो नाइट्राइट, नाइट्राइट से नाइट्रेट में कन्वर्ट हुआ। यहां पर क्या है, nitrification inhibitor, यानी कि ऐसी कोई बात कर रहे हैं अपन जिससे nitrification की प्रोसेस रुकेगी। तो एक्चुअल में ये जो fertilizer है ये भी fertilizer ही है और ये बेसिकली नॉन नाइट्रेट fertilizer होते हैं। कैसे fertilizer है ये? नॉन नाइट्रेट fertilizer है जो बेसिकली रिड्यूस करते हैं, reduces the activity of nitrifying bacteria, nitrifying bacteria. भाई कोई भी चीज हमें कम करनी है तो उसका मेन कारण ढूंढो ना। Nitrification किससे हो रहा है? नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया से हो रहा है, तो आप नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया को कंट्रोल करो। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जैसे कि नाइट्रोसोमोनास है, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास कहां काम कर रहा था? जब अमोनियम आयन कन्वर्ट हो रहा था किसमें? नाइट्राइट में। जब नाइट्राइट में कन्वर्ट हो रहा था तब नाइट्रोसोमोनास काम करता है। तो यहां पर आप क्या करो, इस नाइट्रोसोमोनास की ग्रोथ को रोक दो। तो यहां पर ये जो nitrification inhibitor है, यानी कि ऐसे fertilizer जो नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देते हैं, इनकी एक्टिविटी को खत्म कर देते हैं। जब ये एक्टिविटी इनकी खत्म हो जाएगी तो अमोनियम आयन कभी भी आपका नाइट्राइट में कन्वर्ट ही नहीं होगा। तो जब वो नाइट्राइट में ही कन्वर्ट नहीं होगा तो नाइट्रेट कहां से बनेगा? कहने का मतलब है denitrification नहीं होगा वहां पर। जब nitrification ही नहीं होगा तो denitrification कहां से होगा? कॉमन सेंस तो यही है ना, रिड्यूसेस दी denitrification. तो ये denitrification को खत्म कर देता है, denitrification को रिड्यूस करता है और साथ साथ में Leaching लॉस भी रोक देता है, क्योंकि Leaching लॉस ज्यादा कहां होता है? नाइट्रेट में होता है। अब नाइट्रेट तो बन ही नहीं रहा, तो Leaching लॉस भी यहां पर काफी कम हो जाता है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है जैसे कि Thiourea है, Thiourea, आप Thiourea का इस्तेमाल कीजिए। Thiourea का एक nitrification inhibitor भी है, इसमें आपको 36.8% नाइट्रोजन देखने को मिल जाता है Thiourea में। Oxamide है, Oxamide, oxamide का इस्तेमाल कीजिए। ऑक्सामाइड में आपको 31% नाइट्रोजन देखने को मिल जाता है। और भी तमाम एग्जाम्पल हैं, जैसे AM है आपका, AM जिसको अपन कहते हैं ये two amino four chloro six methyl pyrimidine, AM short में कहते हैं AM, आप तो AM लिख लीजिए बस, पूरा लिखना चाहो तो पूरा लिख लो, two amino four chloro six methyl pyrimidine. क्या है? टू अमाइनो, मैं ही लिखूंगा आप लिख लो, two amino four chloro six methyl pyrimidine AM। इसके अलावा N-serve है, N-serve, N-serve इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, नाइट्रोपायरिन के नाम से आता है ये, नाइट्रोपायरिन के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा Neem cake का इस्तेमाल कर सकते हो, Neem cake, Neem cake भी क्या है आपका, nitrification inhibitors ही है। क्लियर? अब बात करते हैं हम लोग स्लो रिलीज fertilizer की। Slow release fertilizer, slow release fertilizer का मतलब क्या है? इसको अपन कह सकते हैं कंट्रोल्ड रिलीज fertilizer या controlled release of nitrogenous fertilizer. Basically हमको क्या करना है, एफिशिएंसी को बढ़ाना है। भाई हमने किसी प्लांट को कोई fertilizer दिया है, ये ठीक वैसा ही है कि आप खाना खा रहे हो, आपकी रफ्तार है भाई कि एक मिनट में आप एक ही रोटी खा पाते हो, आपको एक मिनट में ही चार पांच रोटी परोस दी, पहली रोटी खत्म नहीं हुई दूसरी रोटी आ गई, दूसरी खत्म नहीं हुई तीसरी आ गई, अभी आपकी पहली खत्म नहीं हुई जब तक थाली में तीन चार रोटी इकट्ठी हो गई हैं। तो एक तरह से ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये प्लांट है, अब आपने यहाँ पर कोई fertilizer इसको दिया है, तो ये रहा भाई यहाँ पर fertilizer, ये रहे fertilizer, ठीक है। अब इस प्लांट की अपटेक करने की जो रेट है, जो स्पीड है, वो कम है, और यहाँ पर जो fertilizer है ये fertilizer न्यूट्रिएंट जल्दी जल्दी प्रोवाइड करा रहे हैं, ये न्यूट्रिएंट को जल्दी जल्दी रिलीज कर रहे हैं, उस रफ्तार से ये एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे, तो जो न्यूट्रिएंट एक्सेस में रिलीज हो रहा है भाई बहुत सारा पड़ा हुआ है भाई, ये तो वही पैसा है एक तरह का, भाई खुला पड़ा हुआ है, तुम नहीं लोगे तो कोई और ले जाएगा, तो आसपास के जो प्लांट है वीड है वो ले जाते हैं, तो नुकसान तो होगा ही होगा। तो भाई यहाँ पर हमको एफिशिएंसी बढ़ानी है तो स्लो रिलीज fertilizer का इस्तेमाल करो। अब भाई सीधी सी बात है, नाइट्रोजन रिलीज होगा, ज़्यादा रिलीज होगा, आप उतना एक्सेस कर नहीं पा रहे हो, यूज कर नहीं पा रहे हो, तो क्या होगा उसका फिर leaching लॉसेस हो जाएगा। सबसे ज़्यादा क्या होगा भाई, leaching लॉस चला जाएगा, पानी के साथ बह जाएगा, leaching लॉसेस सबसे ज़्यादा होंगे। तो आप slow release fertilizer, slow release का मतलब है कि जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना ही वो रिलीज करेगा, या बहुत धीमे धीमे रिलीज करेगा, या हम कह सकते हैं कि लो वाटर सॉल्युबल fertilizer है ये। कैसे हैं? लो वाटर सॉल्युबल fertilizer, यानी पानी में धीरे धीरे घुलेंगे, धीरे धीरे घुलेंगे तो धीरे धीरे नाइट्रोजन अपना जो न्यूट्रिएंट है वो प्रोवाइड करेंगे, और धीरे धीरे प्रोवाइड करेंगे तो leaching लॉसेस में जाएगा ही नहीं, यानी हमारी जो रफ्तार है खाने की उसी रफ्तार से हमको न्यूट्रिएंट भी मिल रहा है, तो हम वेस्टेज यहाँ पर होने नहीं देंगे। तो स्लो रिलीज fertilizer बेसिकली इस leaching लॉस को, leaching लॉस को अवॉइड करने के लिए होता है। इनका जो इस्तेमाल किया जाता है वो काहे के लिए किया जाता है? leaching लॉसेस को रोकने के लिए और नाइट्रोजन fertilizer की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए।
Increases the fertilizer efficiency, fertilizer efficiency, fertilizer efficiency को बढ़ाने के लिए और Leaching loss को रोकने के लिए हम लोग स्लो रिलीज fertilizer का इस्तेमाल करते हैं। जैसे बड़े पॉपुलर हैं, इसके अंदर एक है Urea formaldehyde, Urea formaldehyde नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा, Urea formaldehyde. इस पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके अंदर कितना नाइट्रोजन पाया जाता है, तो इसके अंदर होता है 38 से लेकर के 42 परसेंट, थर्टी एट से 42 परसेंट इसके अंदर नाइट्रोजन पाया जाता है Urea formaldehyde के अंदर। एक और नाम आपने सुना होगा I B D U, I B D U, जिसको कहते हैं आइसोब्यूटाइलिडीन यूरिया और डाई यूरिया, आइसोब्यूटाइलिडीन डाई यूरिया। आप चाहो तो पूरा लिख लेना। इसमें होता है 32.2% नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन तो लिख लो, 38 से 42% नाइट्रोजन Urea formaldehyde में, IBDU isobutylidene diurea के अंदर 32.2% नाइट्रोजन है। एक CDU होता है, CDU, ये CDU आप मुझे कमेंट में बताना क्या होता है। CDU ये होता है, इसमें 32.5% नाइट्रोजन, CDU 32.5% नाइट्रोजन इनके अंदर पाया जाता है। ये तो स्लो रिलीज fertilizer हो गए। इसके अलावा कुछ fertilizer ऐसे होते हैं इनके ऊपर कोटिंग कर देते हैं, कोटिंग बैरियर बनाए जाते हैं, C O A T I N G, coating barrier. ऐसे fertilizer जिनके ऊपर कुछ कोटिंग कर दी जाती है मटेरियल की, जैसे sulphur coated urea है, neem coated urea है, sulphur coated urea है, neem coated urea है। तो ये sulphur coated urea, neem coated urea, ये भी क्या है, सब आपके स्लो रिलीज fertilizer हैं, ये सब स्लो रिलीज fertilizer हैं, ठीक है। धीरे धीरे न्यूट्रिएंट जो है वो प्रोवाइड कराते हैं, जिससे Leaching लॉसेस नहीं होता है। आ गई बात समझ में। अब किसी तरह का आपको कोई कंफ्यूजन हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, तो हम बैठे हैं ना, पूछ लेना, कभी भी पूछ लेना, व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। अब देखो थोड़ा सा सब्र भी किया करो, मैं भाई 24 घंटे मोबाइल लेके तो बैठा रह नहीं रहता, ऐसा तो है नहीं भाई, मेरे वो दिन थे वो तो ख़त्म हो गए, आपके दिन चल रहे हैं अभी कि पहले 24 घंटे मोबाइल लेके बैठे रहते थे, अब वो दिन नहीं, अब किसके लिए लेके बैठे भाई, शादी हो गई, बच्चे हो गए, वो दिन ख़त्म हो गए, अब वो बात नहीं है अपन तो भाई 24 घंटे व्हाट्सएप लेके तो नहीं बैठे कि आपका मैसेज आया तुरंत ओपन किया, अरे किसका मैसेज है, कमेंट करना है, टाइपिंग करनी है। आधे से ज़्यादा समय तो क्लास लेने में चला जाता है। जब फ्री होते हैं तो उस समय व्हाट्सएप के मैसेजेस आपके देख लेते हैं और रिप्लाई कर देते हैं। तो आपका कोई भी क्वेरी है व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया करो। एक दिन में अगर नहीं आ गया रिप्लाई, मान लीजिए कई बार रिप्लाई नहीं आता, क्योंकि एक एक दिन में कम से कम सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ मैसेज, कई बार तो पाँच सौ प्लस मैसेज क्रॉस कर जाते हैं, इतने सारे मैसेज नहीं पढ़ पाते। कई बार ऐसा होता है कि वो स्किप कर जाता है, ओपन कर लिया लेकिन पढ़ना भूल गए, कुछ काम वगैरह पड़ गया तो वो स्किप हो गया। तो बुरा मत माना करोगे सर ने मेरा मैसेज नहीं पढ़ा।
अरे कोई दिक्कत नहीं है यार, हम तो अपने प्रोफेसर कॉलेज में थे ना तो दस दस चक्कर काटते थे, वो दस दस बार बुलाते थे, हम पंद्रह पंद्रह चक्कर काटते थे। इसमें बुरा क्या मानना है? फिर से एक मैसेज ठोक दो कि सर आपने रिप्लाई नहीं किया, आप तो बता दो इसका क्या है। तो कोई नहीं है, टीचर जो होते हैं ना उनसे, इनसे जाकर के चिपक जाया करो एकदम। हमारे यहाँ पर वो चेंटे बोलते हैं, चेंटे, चींटियों से जो बड़े वाले होते हैं उनको चेंटे बोलते हैं। जैसे वो चिपक जाते हैं ना गुड़ के साथ, ऐसे ही आप लोग चिपक जाया करो टीचर के साथ। बता दे नहीं तो मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं बार बार पूछता रहूँगा, बार बार कुछ आता रहूँगा। तो आप लोग भी ऐसी कुछ आते रहा करो मुझे। तो अगर नहीं मिला रिप्लाई तो फिर से कर दो, नहीं पढ़ पाया होगा भाई, हम भी इंसान ही हैं, हो जाती है गलती, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो भी डाउट वगैरह है वो मुझसे पूछ लिया करो, और कमेंट में डिस्कशन कर लो भाई, किसी चीज़ को नहीं समझ में आ रही तो कमेंट में डिस्कशन कर लो, ठीक है। और कभी भी कोई भी डाउट हो, कोशिश ये किया करो कि मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया करो। बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो तो ही कॉल करो, कोई बात वही है कॉल करोगे तो कॉल भी पिकअप नहीं कर पाऊंगा, ज़्यादातर समय क्लासेस में रह-, रहते हैं, तो मैसेज कर दिया करो, आपके सारे रिप्लाई आपको मिल जाएंगे। जय राम जी की, जय हिंद।